कभी तीसरा अफसर दस्तखत न दे। आज वो फ़ाइल ADDC साहब के पास पड़ी हुई है अरसा कितने था महीनों से, वो उसको क्यों नहीं क्लियर कर रहा है? What is the reason behind this? What is the reason after this कि why ADDC has not report on that file की what is the reason? क्या ये गरीब उसको मारा गया, ये दिन रात उसके उसके दरवाजे पर बैठता गया, तो इसने उसने क्या इसको समझा? ये कोई गधा है? He is A class contractor and वो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं जम्मू परिवर्तन और मैं हूं विकास मनहास। तो मेरे साथ बहुत सारे कंट्रैक्टर हैं, जो लोग जो हैं जल शक्ति जो यहाँ पर पीएचई विभाग है उनके थ्रू जो टेंडर लेते हैं और जगह जगह अपनी अपनी स्कीमों पे काम भी करते हैं और इससे जो है लोगों को बेनिफिट भी होता है जब वो ये लोग जो है कंप्लीट कर देते हैं। चलिए इन्हीं से जानते हैं और ये मीडिया के सामने क्यों आए हैं। सर बताएं अपना नाम और क्या प्रॉब्लम है।
मेरा नाम इश्तियाक अहमद बेग है, पेशे से मैं ठेकेदार हूँ और कॉन्ट्रैक्टर एसोसिएशन का जनरल सेक्रेटरी हूँ।
सर आज आपने हमें बुलाया है, क्या दिक्कत आ गई?
इसलिए हमने आपको बुलाया कि अरसा 2018 से हमने यहाँ पे काम किए हैं, जब वो NRWDP में वो स्कीमें थी, फिर उन स्कीमों को लैंग्विशिंग में डाला गया। उद्यानपुर ड्रेनेज की मैं बात करता हूँ, जिसमें पाँच छः ठेकेदार हम हैं, हमारे और भी बहुत साथी हैं बाकी इलाकों में जिन्होंने काम किया है। मैं पर्टिकुलर एक जगह की बात करता हूँ। तो 2018 से हमको पेमेंटें नहीं मिल रही है, हमारे फाइनल बिल सबमिटेड हैं, पाइपलाइन कंप्लीट हो गई है, लोग पानी पी रहे हैं। तो हमको पता नहीं है ये कि हमको इन्होंने क्यों परेशानी कर दी। हमारा सेक्रेटरीट से इधर आता है, इधर से सेक्रेटरीट जाता है, सेक्रेटरीट से पीएचई को आता है। तीन चार साल तो पीएचई ने आंख मचोली का खाल खेला हम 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 लोगों के साथ। हम ठेकेदार पीएचई के एक्सियनों ने प्लस पीएचई के चीफ इंजीनियरों ने, चीफ इंजीनियर ने आंख मचोली का खेल खेला हमारे बिलों के साथ। उसके बाद वो कहीं सेक्रेटरीट पहुंचा, फिर सेक्रेटरीट क्वायरी लगाने लगा, वो है ये है, आज तक क्यों नहीं जी, देखो क्वायरी आज तक क्यों नहीं जी इन बिलों की पेमेंट हुई है। <laughs> ये किसने बताना था? इन्होंने बताना था क्यों नहीं हुई है पेमेंट। उसके बाद अब कहीं आजकल हमने सुना कि अब जहाँ से सेक्रेटरीट से पेमेंट होनी है, उन्होंने ADDC साहब को रिपोर्ट लिखी है कि आप इन कामों को फिजिकली वेरिफिकेशन करो। तो आ, क्या तारीख थी हमारी? ग्यारह ग्यारह जनवरी 2023 हमारे ADDC साहब उठते हैं और ये स्टाफ जो है पीएचई का जेई वगैरह, सुना हमने कि वो गए हैं कामों पर। हम लोग तो नहीं, हम लोग क्या जाएंगे पाँच साल के बाद अपने कामों को देखने। इंशाल्लाह हम क्वालिटी में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते हैं, quality should be not compromise in any case.
तो अब ये गए वहाँ से इंस्पेक्शन है कि हाँ जी जय जयकार हो गई जी, बहुत अच्छा काम हो गया है। आज तक वो रिपोर्ट जनवरी से क्यों नहीं ऊपर गई, हम लोगों को ये पता नहीं है क्यों नहीं गई। ये आखिर क्या चाहते हैं? ये हम हम सूद भर रहे हैं, इंटरेस्ट भर रहे हैं, बैंकों से हमने रकमें लाई हैं। हम एलजी साहब से मोतबराना गुजारिश करते हैं कि एलजी साहब आप हमारे क्या हो, हिज एक्सलेंसी हो। एलजी साहब हमारे इस ये जो अंधा कानून हम पर ये धागा हुआ है इन्होंने, प्लीज़ इसमें देख लो। और हम प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब नए आए हैं, पुराने तो वो जो कमिश्नर सेक्रेटरी था वो कुछ नहीं था जिसको इन्होंने डेपुटेशन पे यहाँ से निकाला। तो अब जो है हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब, हम उनसे मोतबराना गुजारिश करते हैं कि ख़ास करके Doda डिवीज़न के ठेकेदारों पर रहम करो, तरस खाओ, हम लोगों को पैसे दे दो।
आपने कहा कि चार साल पहले आपने ड्रेनेज का काम किया था, लगभग कितनी लेंथ थी और कितने करोड़ों का ये प्रोजेक्ट था और कितने लोगों को इसका बेनिफिट भी होने वाला था?
सर, चार साल पहले पाइपलाइन का हमने काम किया, ना ड्रेनेज, पाइपलाइन, एचडीपी पाइपें हमने लगाई। मेरे पास था सवा तीन किलोमीटर, दो लाइनें थी, एक थी फ्राम उद्यानपुर टू डुलयोग, एक थी जहाँ से हेड था, हेड तो वो जो होज है उद्यानपुर के ऊपर वहाँ के लिए। मैंने दोनों लाइनें कंप्लीट कर दी इन टाइम, बर्फ़ हटाकर हमने काम किए हैं। मेरे बाकी साथियों ने भी अपनी लाइनें कंप्लीट कर दी। उसमें एक क्या है शेख, इसका नाम रफ़ीक अहमद बागवान है, वो अपना अनायतुल्ला तांतरे है, और ये निसार अहमद बांडे हैं, और है हमारा वो एक जुगनू नाम करके वसीम शेख है।
रफ़ीक अहमद बागवान अनायतुल्ला तांतरे।
सब ने अपने अपने काम कर लिए। हमें समझ नहीं आती कि हमको रगड़पट्टी क्या चाड़ी है उन्होंने। मैं डीसी साहब से स्पेशली मोतबराना गुजारिश करता हूँ, क्योंकि जब से वो आए हैं यहाँ कुछ रिकॉर्ड कायम होने लगा है। वो सही को सही बोल रहे हैं, गलत को गलत बोल रहे हैं।
लगभग सर कितना पैसा फंसा हुआ आपका?
और मैं कहता हूं कि डीसी साहब को चाहिए, एसएसपी साहब को अपने साथ उठाकर इनको रिमांड करनी चाहिए, इन पीएचई वालों को। डीसी साहब को चाहिए, क्यों पीएचई क्यों फेल है, जेजेएम में काम क्यों नहीं हो रहे हैं, डीसी साहब ने इन लोगों की तनख्वाह क्यों बंद की है? क्योंकि no contractor ready to work in the PHE Jal Shakti, क्योंकि ये हम इन लोगों ने हम लोगों को सताया है बहुत। एक हम रात दिन काम करते हैं, दूसरा ये हमको पेमेंट नहीं करते हैं।
लगभग सर कितना पैसा आप लोगों का फंसा हुआ?
हम जो हैं, हम जो हैं, हमारे जो लोग हैं, मैं सिर्फ इनकी इनकी तरफ से बोल रहा हूँ, मुझे माइनर सी पेमेंट है। मुझको ADDC साहब ने पूछा आपकी कितनी पेमेंट है, मैंने कहा जी तीन लाख से ऊपर है। कहते बस। मैंने कहा जी हाँ, मुझे उतना ही काम था अलाट। इन बाकी ठेकेदारों को दस दस लाख, बारह बारह लाख, पंद्रह पंद्रह लाख।
ये मेरा एक ठेकेदार है, इसने काम किया, इसको टेंडर मिल गया स्कूलों तक पानी पहुंचाना और आंगनवाड़ी सेंटरों तक पानी पहुंचाना। ये दानिश मंजूर गनाई के नाम काम कर रहा है, उसका वालिद मंजूर अहमद गनाई, रिटायर्ड टीचर। इसने पहाड़ों पर स्कूलों को पानी पहुंचाया, इसने आंगनवाड़ी सेंटरों तक पानी पहुंचाया। फिर कभी एक अफसर दस्तखत ना दे, कभी दूसरा अफसर दस्तखत ना दे, कभी तीसरा अफसर दस्तखत ना दे। आज वो फ़ाइल ADDC साहब के पास पड़ी हुई है अरसा कितने था महीनों से, वो उसको क्यों नहीं क्लियर कर रहा है? What is the reason behind this? What is the reason after this? Why ADDC has not report on that file की what is the reason? क्या ये गरीब उसको मारा गया, ये दिन रात उसके उसके दरवाजे पर बैठता गया, तो इसने उसने क्या इसको समझा? ये कोई गद्दा है? He is A class contractor and वो our agreement is between governor and contractor, our agreement is between governor his excellency, हमारा गवर्नर के साथ होता है एग्रीमेंट। ये क्या समझते हैं?
नहीं, आपने गवर्नर साहब से नहीं मिले, आपने उनके लिए ग्रीवेंस नहीं?
सर हम क्या जाएंगे गवर्नर साहब के पास? हमारी साख है उतनी कि हम गवर्नर साहब से मिलेंगे। हम आपके चैनलों के माध्यम से उन लोगों तक ये आवाज़ें पहुंचाते हैं, पहुंचाना चाहते हैं कि हमारे हाल पर रहम करो। और डीसी साहब पर हमें कुछ उम्मीद तवक्का है, अब हमने उम्मीदें तवक्काएं छोड़ दी हैं। और उस प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब को भी उसके कहीं अगर बाल बच्चा हमारी तरह है, हमारे भी बच्चे छोटे छोटे हैं, तो वो कोई रहम करे, वो खुद आए कामों को इंस्पेक्शन करे, पीएचई वालों को साथ ले जाए, वो देखे कि स्कूलों में पानी पहुंचा नहीं पहुंचा, आंगनवाड़ी सेंटरों में पानी पहुंचा नहीं पहुंचा, हमारे पास जो पाइपलाइनें थी उनमें पहुंचा पानी कि नहीं पहुंचा। 5 साल से लोग पानी पी रहे, अब वो पाइपें भी घिसने लगी होंगी।
चलिए, मेरे साथ कुछ और लोग भी हैं। सर, आपका कितना पैसा फंसा हुआ है?
मेरा नाम मंजूर अहमद है, मैं जल शक्ति में 2016 से काम करता हूँ। 2016 में मैंने यहाँ से काम किया है Doda टाउन में, जिसमें तकरीबन 10 लाख की पाइपें डिपार्टमेंट ने दी हैं और कुछ लोहा, सीमेंट वगैरह वो भी डिपार्टमेंट ने हमको दिया है। वो अपना पैसा उनका है, वो उन्होंने उसमें से काटना है। मेरा करीबन 50 लाख रुपया इनके पास पड़ा है। अभी मेरे दस्तखत नहीं हो रहे हैं, कभी फंड्स नहीं हैं, कभी कुछ नहीं है। इसके अलावा मैंने अभी 8-10 लाख का काम यहाँ एसआर बनाया था मैंने पंचई बेहला में, लेकिन उसकी भी पेमेंट उसका एक जेई साहब यहाँ से ट्रांसफ़र हो गया था इरिगेशन में, उसने मुझको बड़ी मुश्किल से 2 साल के बाद बिल बना के दिया। बिल मेरे पास राकेश कुमार है, बिल बना के है मेरे पास पड़ा है। बाद में उसको उस करेक्शन के लिए उसको दिया गया कि इसको करेक्शन कर दो। अब वो ना मुझको वो बिल देता है, ना मेरे साथ कोई टेलीफोन पे बात करता है। नहीं जी मैं नहीं बनाऊंगा, दूसरा मैं नहीं बनाऊंगा, तो मैं फंसा हूँ, मेरे वो 8-10 लाख वहाँ पड़े हैं। दूसरे यहाँ पर मेरे दफ्तर में 30-40 लाख के बिल पड़े हैं, उनका भी पैसा बोलते हैं नहीं है।
तो इसलिए मैं, मैंने वे जे जेई साहब जो हैं, राकेश जेई है, उसको मैंने पैसे भी, उसने कहा जी मुझे पचास हज़ार दे दो, मैं आपका बिल बनाऊंगा।
रिश्वत।
जी। तो उसके बाद मैंने उधार करके किसी से पैंतीस हज़ार उसको दे दिया। अब पैंतीस हज़ार वो लेके मेरा बिल पहले बनाया, अब दोबारा से उसको करेक्शन करनी थी ना, वो मेरे पैसे वापस कर रहा है, ताकि मैं जिस कर्जदार से मैंने पैसा लिया है मैं उसको वापस करता, ना वो पैसे पैंतीस हज़ार दे रहा है ना मेरा बिल दे रहा है।
चलिए सर, चलिए, जिस तरह से ये कॉन्ट्रैक्टर थे, जिस तरह से उन्होंने बताया कि हमने बहुत सारी जगहों पे काम किया है लेकिन हमारा जो पैसा है वो अभी तक हमें नहीं मिला है। इनके पास मैं दोबारा से आऊँगा लेकिन।